गाइज आज की वीडियो बहुत ही खास वीडियो है। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं नेटवर्क के बारे में कि नेटवर्क क्या होता है, नेटवर्क के टाइप्स कितने होते हैं और नेटवर्क के टाइप्स में डिफरेंसेस क्या क्या होते हैं, तो वो हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अक्स, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि नेटवर्क होता क्या है। अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो नेटवर्क होता है दो या दो से ज़्यादा डिवाइसेस को आपस में नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट करना, तो ये आपका बेसिकली नेटवर्क होता है। मान लो ये डिवाइसेस आपकी हो सकती है, कंप्यूटर भी हो सकता है, आपका मोबाइल हो सकता है, आपका लैपटॉप भी हो सकता है। तो इस टाइप के डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करना वो होता है आपका नेटवर्क, नेटवर्किंग इसको बोलते हैं। तो इसके टाइप्स की अगर हम बात करें तो टाइप्स होते हैं LAN, man, WAN. तो LAN होता है आपका सबसे पहला जो होता है वो है आपका Local Area Network, और MAN आपका होता है Metropolitan Area Network, और थर्ड जो होता है वो है आपका Wide Area Network. तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं LAN की। LAN means local area network की। तो इसमें क्या है कि इसको आप बेसिकली अपने घर में यूज़ कर सकते हो, अपने बिल्डिंग में यूज़ कर सकते हो और अपने ऑफिस में आप यूज़ कर सकते हो, यानी कि एक ही बिल्डिंग में आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये है आपका Local Area Network. LAN के बाद अगर हम नेक्स्ट नेटवर्क की बात करें तो वो है आपका Metropolitan Area Network, यानी कि MAN. तो इसमें क्या होता है आपका, ये आपका वो होता था आपका एक सेम बिल्डिंग में, ये होता है आपका एक से ज़्यादा बिल्डिंग में भी आप इसको कर सकते हो। तो इसकी जो रेंज है वो आपकी बढ़ जाती है। मान लो आप कहीं पे आपका ऑफिस है तो वो आपका एक दो तीन ब्रांचेज हैं और वो ब्रांचेज आसपास ही हैं, तो आपको वो बिल्डिंग्स में आपस में कनेक्ट करना है, तो वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मान लो आपको एक बिल्डिंग में उसको यूज़ किया, वहाँ के लिए लोकल एरिया हो गया, और आपको एक से ज़्यादा में करना है बिल्डिंग्स में, तो वो आपका MAN के थ्रू आप कर सकते हो। अगर हम अगले टाइप की बात करें तो वो आपका आता है WAN. WAN means wide area network. तो इसमें क्या होता है, ये आपका किसी सिटी को कनेक्ट करने के लिए या फिर किसी कंट्री को कनेक्ट करने के लिए काम आता है। तो इसका सीधा सा एग्जाम्पल आप देख सकते हो, वो है आपका इंटरनेट। इंटरनेट के थ्रू आप कोई भी चीज़ किसी दूसरी कंट्री में भी आप ईजिली एक्सेस कर सकते हो। तो ये है आपका Wide Area Network. तो गाइस इससे आपको सिंपल आपको इनका जो टाइप है वो आपको समझ आएगा कि LAN, MAN, WAN क्या होते हैं। अब आपको इसको थोड़ा सा डिटेल में अगर आपको समझना है कि इसकी रेंज कितनी होती है, एग्जैक्टली कितनी रेंज होती है और किस टाइप से होती है, तो इसको एक ग्राफ के थ्रू आपको आसानी से आपको समझ आ जाएगा। विद इन अ फ्यू सेकंड्स आपको सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएगी। आप उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो वो कैसे होता है आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे कि मान लो LAN, MAN, WAN एक नेटवर्क है। LAN, MAN, WAN network के बीच में सबसे पहला डिफरेंस ये है कि आपका जो LAN नेटवर्क है वो एक बिल्डिंग, एक घर या एक ऑफिस के यूज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। MAN नेटवर्क को आप मल्टीपल बिल्डिंग के लिए आप कर सकते हो, किसी एक शहर में आप मल्टीपल बिल्डिंग के लिए इसको आप यूज़ कर सकते हो। वहीं पर आप अगर WAN नेटवर्क को मल्टीपल सिटीज़ या फिर मल्टीपल कंट्रीज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। LAN नेटवर्क की रेंज अगर आप देखो तो ये होती है 10 मीटर से लेके 1000 मीटर तक। तो वहीं पर MAN नेटवर्क की रेंज जो है वो है 5 किलोमीटर से लेके पचास किलोमीटर तक ये लगभग होती है। और WAN नेटवर्क की अगर आप रेंज की बात करो तो ये एक लाख किलोमीटर तक भी होती है। तो LAN नेटवर्क का सिंपल एग्जांपल ईथरनेट या फिर वाईफाई जो आप अपने घर में यूज़ करते हो। MAN नेटवर्क का सिंपल एग्जांपल है केबल सिटी नेटवर्क जो आप अपने घरों में देखते हैं। WAN नेटवर्क का सिंपल एग्जांपल अगर आप देखो तो वो है आपका इंटरनेट, जो कि आपके आप कहीं भी एक्सेस कर सकते हो दुनिया में। तो गाइस इससे आपको समझ आ गया होगा कि नेटवर्क क्या होता है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, इसकी रेंज क्या होती है, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है और बिल्कुल ही सिंपल तरीके से आपको समझ आ गया होगा। और अगर आपको अभी किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है या कहीं पे भी आपसे पूछा जाता है तो अब आप इसका ईजिली जवाब दे सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। अगर हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आपकी कोई क्वेश्चन है, सजेशन है इस वीडियो को लेकर, किसी भी वीडियो को लेकर, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल को Subscribe भी करें, क्योंकि मैं इस चैनल पे इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आता रहता हूँ। और इस टाइप की वीडियोस को प्लीज़ शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ।